Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 11 April 2022 के Current Affairs क्वेश्चंस को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उन सभी क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हर क्वेश्चन के साथ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताए जाएंगे जिसे आप नोट कर सकते हैं, और इस वीडियो का पीडीएफ लिंक आप हमारे Telegram channel success with Rai academy से डाउनलोड कर सकते हैं। ये जितने भी क्वेश्चन होंगे चार ऑप्शन दिए जाते हैं, उसके बाद आपको राइट आंसर बताया जाता है और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, अवसर योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? अवसर योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन ए ए आई, यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। ए ए आई ने महिलाओं, कारीगरों और शिल्पकारों की प्रतिभा को प्रोत्साहित करने और उन्हें सही अवसर प्रदान करने के लिए अवसर यानी कि A V A V S A R पहल शुरू की है। अवसर का जो मतलब है उसका यानी कि फुल, फुल फॉर्म है वो जान लीजिए। इसका फुल फॉर्म है airport as venue for skilled artisans of the region, ये इसका फुल फॉर्म है। हिंदी में इसे कहेंगे क्षेत्र के कुशल कारीगरों के लिए स्थान के रूप में हवाई अड्डा। अवसर के तहत जो ए ए आई की एक पहल है, आत्मनिर्भर के लिए अपने परिवारों को कार्यात्मक रूप से प्रभावी स्व अर्जित समूहों में संगठित करने में मदद करने का अवसर प्रदान किया गया है। ए ए आई द्वारा संचालित प्रत्येक हवाई अड्डे पर 100 से 200 वर्ग फुट का क्षेत्र निर्धारित किया गया है। स्वयं सहायता समूहों को बारी-बारी से 15 दिनों की अवधि के लिए स्थान आवंटित किया जा रहा है। चेन्नई, अगरतला, देहरादून, कुशीनगर, उदयपुर और अमृतसर हवाई अड्डे पर कुछ आउटलेट पहले ही चालू किए जा चुके हैं, जहां स्थानीय महिलाओं द्वारा संचालित स्वयं सहायता समूह अपने घरेलू उत्पादों को प्रदर्शन और विपणन कर रहे हैं, जैसे फूला हुआ चावल, पैकेट पापड़, अचार, बांस आधारित लेडीज बैग इत्यादि। तो इस क्वेश्चन में हमें जानना है डबल ए आई यानी कि जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इसके बारे में हम जानेंगे। तो जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इसमें तीन बातों पर, अ, मेनली फोकस किया जाता है। पहला है यात्री सुविधा। इसमें सबसे पहले एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का मुख्य कार्य यात्रियों के टर्मिनल का निर्माण, संशोधन और प्रबंधन करना है। फिर दूसरा जो पॉइंट है वो है air navigation services. Air navigation सेवाएं ए ए आई के महत्वपूर्ण कार्यों में से एक है। उन्नत हवाई नेविगेशन तकनीक का उपयोग करके विमान का सही संचालन सुनिश्चित करना एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का सबसे इंपॉर्टेंट कार्य है। तीसरा जो मेन कार्य है वो है हवाई अड्डे पर सुरक्षा।
एएआई बहुत सारे सुरक्षा उपाय करता है ताकि यात्री सुरक्षा यात्रा, सुरक्षित यात्रा कर सके। अन्य केंद्रीय एजेंसियों की मदद से हवाई अड्डे और हवाई अड्डे पर सुरक्षा का प्रबंधन एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा ही किया जाता है। अब हम अगर बात करें तो जो एयरपोर्ट अथॉरिटी के बारे में कि ये जो है 2018 में 341 मिलियन से अधिक पैसेंजर्स को संभाल संभाल रहा है। हर साल भारत में पाँच प्रतिशत की दर से हवाई यात्रा या यात्राएँ और जो यात्री हैं वो बढ़ रहे हैं। भारत में घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों हवाई यात्राएँ तेजी से बढ़ रही हैं। भारत संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के पीछे दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा घरेलू नागरिक उड्डयन बाजार है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। अब आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताना है कि नागरिक उड्डयन मंत्री, वर्तमान में नागरिक उड्डयन मंत्री कौन हैं, और आपको मैं इतनी हिंट्स दे देता हूं कि वो मध्य प्रदेश के हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम ए ट्रस्टी के स्वामित्व मानदंडों की समीक्षा के लिए किस समिति का गठन किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन, सेबी द्वारा। इसका जो गठन है वो सेबी द्वारा किया गया है। तो भारत प्रतिभूति व विनिमय बोर्ड यानी सेबी ने परिसंपत्ति प्रबंध फार्मों यानी एसेट मैनेजमेंट फर्म्स में प्रायोजकों और ट्रस्टियों की जिम्मेदारियों, योग्यताओं और कार्यों को देखने के लिए दो विशेषज्ञ समूहों का गठन किया है। एक प्रायोजक एक प्रमोटर के समान एक एएमसी की स्थापना के लिए धन प्रदान करता है, जबकि एक ट्रस्टी पर्यवेक्षक के रूप में कार्य करता है और निवेशकों के हितों की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार होता है। सेबी ने एक बयान में कहा है कि नए खिलाड़ियों को अनुमति देने के लिए पात्रता मानदंडों का एक वैकल्पिक सेट विकसित किया जा सकता है। Aditya Birla Sun Life AMC के एमडी और सीईओ बाला सुब्रमण्यम प्रायोजकों का कार्य समूह की अध्यक्षता करेंगे। तो इसमें अब हमें इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में जानना है सेबी के बारे में। तो सेबी के बारे में इतना जान लीजिए कि जो सेबी की स्थापना की गई थी, यानी कि security and exchange board of India, जो हर्षद मेहता स्कैम हुआ था 1992 में, उसके बाद इसकी स्थापना की गई थी ताकि शेयर मार्केट के लिए भी एक रेगुलेटरी अथॉरिटी होनी चाहिए, और उसी के तहत इसकी स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और एनएसडीएल यानी कि नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड इसकी सब्सिडरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। आरबीआई ने एक्सिस बैंक और किस बैंक पर तिरानवे लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? तिरानवे लाख रुपए बहुत बड़ी रकम का जुर्माना आरबीआई द्वारा लगाया गया है। तो इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन आईडीबीआई बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक ने घोषणा की है कि उसने आईडीबीआई बैंक और एक्सिस बैंक पर केवाईसी मानकों से जुड़े विभिन्न उल्लंघनों के लिए प्रत्येक पर तिरानवे लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। दूसरी ओर आरबीआई ने कहा है कि दंड नियामक अनुपालन मुद्दों पर आधारित है और इसका उद्देश्य अपने ग्राहकों के साथ किसी भी लेन देन या व्यवस्था की वैधता पर शासन करना नहीं है। एक प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार नियामक द्वारा प्रदान की गई कुछ सिफारिशों का पालन करने में विफल रहने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा एक्सिस बैंक पर तिरानवे लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। शिकायत के अनुसार निजी क्षेत्र के ऋणदाता ने कई ऋण और अग्रिम प्रावधानों के साथ साथ no for know your customer यानी कि केवाईसी निर्देशों और बचत बैंक खातों में न्यूनतम शेष राशि के रख रखाव के लिए दंडात्मक लागत लगाने का भी उल्लंघन किया है। तो इसमें अब जो जुर्माना लगाया गया है वो आरबीआई द्वारा लगाया गया है। तो इस इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में हम आरबीआई के बारे में जानेंगे। आरबीआई जिसका फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। इसका राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में इसके गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। पहले हैं एम के जैन, दूसरे हैं एम डी पात्रा, तीसरे हैं एम राजेश्वर राव और चौथे हैं टी रवि शंकर। चार डिप्टी गवर्नर होते हैं, चारों के आपको नाम भी बता दिए गए। तो ये आरबीआई से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रोल्स रॉयल्स रोल्स रॉयस और किसने एरोस्पेस इंजीनियरिंग और डिजिटल इनोवेशन सेंटर लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन इन्फोसिस। आईटी प्रमुख इन्फोसिस और प्रमुख औद्योगिक तकनीकी कंपनी रोल्स रॉयस ने बेंगलुरु कर्नाटक में अपना संयुक्त एरोस्पेस इंजीनियरिंग और डिजिटल नवाचार केंद्र खोला है। यह केंद्र भारत से रोल्स रॉयस की इंजीनियरिंग और समूह व्यवसाय सेवाओं के लिए उन्नत डिजिटल क्षमताओं के साथ एकीकृत उच्च स्तरीय आर एन डी सेवाएं प्रदान करने के लिए स्थापित किया गया है।
इस सहयोग के हिस्से के रूप में इन्फोसिस और रोल्स रॉयस डिजिटल और इंजीनियरिंग नवाचार और संबद्ध लागत अनुकूल रणनीति को चलाने के अवसर का पता लगाने के लिए अपनी एरोस्पेस इंजीनियरिंग और डिजिटल सेवाओं की क्षमताओं को मिलाएँगे। इन्फोसिस और रोल्स रॉयस के सहयोग को रणनीतिक सौदे के माध्यम से मजबूत किया गया है। इन्फोसिस के बारे में अब इसमें आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने हैं। तो इन्फोसिस की स्थापना 7 जुलाई 1981 को की गई थी, 1981 को की गई थी। इन्फोसिस के सीईओ हैं सलिल पारेख, इसका मुख्यालय बेंगलोर में है और रोल्स रॉयस के सीईओ हैं टॉस्टन मुलर ओटोफ्स, इसकी स्थापना 1904 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर यूके यूनाइटेड किंगडम में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। किसके द्वारा सॉलिड फ्यूल डेक्टेड रैमजेट तकनीक का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन डीआरडीओ द्वारा। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने 8 अप्रैल 2022 को उड़ीसा के तट पर एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर से सॉलिड फ्यूल डिटेक्ट रैमजेट यानी कि S F D R booster का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। परीक्षण ने सभी मिशन उद्देश्यों को पूरा किया। एस एफ डी आर आधारित प्रणोदन मिसाइल को सुपरसोनिक गति से बहुत लंबी दूरी पर हवाई खतरों को रोकने में क्षमता बनाता है। इसकी 350 किलोमीटर की अत्यधिक उच्च अनुमानित सीमा है। अब डीआरडीओ के बारे में जान लीजिए। डीआरडीओ के जो अध्यक्ष हैं वो जी सतीश रेड्डी हैं। स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन, नाइनटीन फिफ्टी एट में हुई थी और इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। चलिए next question, AVGC promotion task force की स्थापना किस मंत्रालय द्वारा की गई है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा। सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा एनिमेशन, दृश्य प्रभाव, गेमिंग और कॉमिक्स प्रचार कार्य समूह की स्थापना की गई है। टास्क फोर्स जिसका नेतृत्व आईएनबी सचिव करेंगे, 90 दिनों के भीतर अपनी पहली कार्य योजना तैयार करेगी। उद्योग, शिक्षाविद और राज्य सरकारें सभी का प्रतिनिधित्व करती हैं। अपने बजट भाषण में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने AVGC, AVGC promotion task team का गठन करने की घोषणा की थी। संगठन एक राष्ट्रीय एवीजीसी नीति विकसित करेगा। एवीजीसी से संबंधित क्षेत्रों में स्नातक, स्नातकोत्तर और पीएचडी पाठ्यक्रमों के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यक्रम ढांचे की सिफारिश करेगा और कौशल कार्यक्रमों की सहायता के लिए शैक्षणिक संस्थानों, व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्रों और उद्योग के साथ सहयोग करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को कितने वर्ष पूरे हुए हैं? तो इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन सात वर्ष। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना या पी एम एम वाई अपनी सातवीं वर्षगांठ मना रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 अप्रैल 2015 को गैर कारपोरेट, गैर कृषि छोटे या सूक्ष्म उद्योगों को 10 लाख रुपए तक के ऋण देने के लक्ष्य की पहल की घोषणा की थी। आधिकारिक बयान के अनुसार प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत से अब तक अठारह दशमलव साठ लाख करोड़ रुपए के चौंतीस करोड़ बयालीस लाख से अधिक ऋण स्वीकृत किए जा चुके हैं। महिला उद्यमियों को स्वीकृत कुल ऋणों की संख्या का लगभग अड़सठ प्रतिशत प्राप्त हुआ है। नए उद्यमियों को लगभग बाईस प्रतिशत ऋण प्राप्त हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम को अगले वर्ष किस महीने तक बढ़ाने की अनुमति दी गई है? इसका राइट आंसर होगा मार्च 2023। अटल इनोवेशन मिशन यानी कि एम को जारी रखने की मंजूरी दी गई है। बयान के अनुसार ए I am के घोषित लक्ष्यों में दस हजार अटल टिंकरिंग लैब्स, 101 अटल इनक्यूबेशन सेंटर विकसित करना और अटल न्यू इंडिया चैलेंज के माध्यम से 200 उद्यमियों को प्रायोजित करना शामिल है। लाभार्थियों की स्थापना और सहायता पर कुल 2000 करोड़ रुपए से अधिक का बजट व्यय किया जाएगा। 2015 के बजट में वित्त मंत्री की घोषणा के अनुसार मिशन नीति आयोग द्वारा चलाया जाएगा। एम का लक्ष्य स्कूल, विश्वविद्यालय, अनुसंधान, एमएसएमई और उद्योग स्तरों पर हस्तक्षेप के माध्यम से देश भर में नवाचार और उद्यमिता के एक पारिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देना है। बयान के अनुसार एम ने ढांचागत विकास और संस्था निर्माण दोनों पर ध्यान केंद्रित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टॉम ऑफ सैंड पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसका राइट आंसर है गीतांजलि श्री। अब ये पुस्तक क्यों हाईलाइट हुई है? क्योंकि इसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार में नामित किया गया है, यानी कि चयनित किया गया है, और ये हिंदी उपन्यास है और ये पहला हिंदी उपन्यास बना है जो साहित्य पुरस्कार के लिए चुने जाने वाला बना है। तो अगर ये बनता है, जीतता है पुरस्कार, तो फिर इस पर डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि टॉम ऑफ सैंड पुस्तक के लेखक कौन है? गीतांजलि श्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीआरपीएफ का शौर्य दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन 9 अप्रैल को। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल वीरता दिवस यानी शौर्य दिवस हर साल 9 अप्रैल को, 9 अप्रैल को बहादुर जवानों को श्रद्धांजलि के रूप में मनाता है। वर्ष 2022 में ये इसका सत्तावनवां वीरता दिवस था।
यानी है। इस दिन 1965 में सीआरपीएफ की एक छोटी टुकड़ी ने गुजरात के कच्छ के रण में स्थित सरदार पटेल सॉरी सरदार पोस्ट में बड़े पैमाने पर आक्रमणकारियों पाकिस्तानी सेना को हराकर इतिहास रचा था। सीआरपीएफ के जवानों ने 34 पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराया और चार को ज़िंदा पकड़ लिया था। इस युद्ध में सीआरपीएफ ने छह कर्मियों को खो दिया था, जिसमें जिन्होंने शहादत प्राप्त की थी। अब सीआरपीएफ के बारे में जान लीजिए, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसका जो गठन है वो 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को किया गया था और इसके जो महानिदेशक हैं वर्तमान में वो कुलदीप सिंह हैं। तो ये आज का यानी 11 अप्रैल 2022 के Current Affairs का वीडियो था। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो का पीडीएफ लिंक आपको हमारे Telegram channel success with Rai academy से मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।